Hello friends, welcome to Madhav dresses. Madhav dresses में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में देखिए फ्रेंड्स, इस कॉटन के कपड़े से हम कान्हा जी की बहुत ही हैवी ड्रेस बनाएँगे। यहाँ पर देखिए, ये मैंने अस्तर का कपड़ा लिया है और ये बहुत ही बारीक कपड़ा है, अस्तर का प्योर कॉटन है और कान्हा जी को बहुत ही कंफर्टेबल रहता है। समर के लिए ये ड्रेस बहुत ही कंफर्टेबल रहती है। तो अब हम देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले हमें एक डायामीटर कट करना है। तो यहाँ पर हम दो और तीन नंबर कान्हा जी की ड्रेस बना रहे हैं, तो उसके लिए पहले एक डायामीटर कट करेंगे। ये हमने गोल डायामीटर कट किया है। यहाँ पर देखिए ये छः इंच का डायामीटर है, क्योंकि जो हम डिज़ाइन बनाएँगे वो थोड़ा सा बाहर की साइड भी निकलेगा, तो वो लगभग सात साढ़े सात इंच तैयार हो जाएगा। तो इसलिए दो और तीन नंबर दोनों के लिए बनेगा। अब हमें क्या करना है, ये जो शाइनिंग वाली साइड है इसको हम इस कॉटन के कपड़े के ऊपर ऐसे रखेंगे और इसको यहाँ से प्रेस से चिपका देंगे और फिर इसको यहाँ से कट कर लेंगे। और कट करने के बाद फिर एक कपड़ा और कट करेंगे हम इस कपड़े में से और उसको हमें थोड़ा थोड़ा सा एक्स्ट्रा कट करना है। तो इसको कर लेते हैं, फिर उसके बाद आपको बताती हूँ कि कैसे करना है। इसको आयरन से चिपकाने के बाद देखिए यहाँ पर मैंने एक सिलाई भी कर ली है, जिससे कि कई बार ये पेस्टिंग छुट जाती है तो ये कपड़ा हमारा इधर उधर नहीं सरकेगा। अब ये देखिए जो हमने बड़ा कपड़ा कट किया है इसको इसके ऊपर ऐसे रखेंगे और हम बीच में एक ऑल पिन लगाएँगे यहाँ पर ऐसे इसको सेट करने के लिए। और फिर यहाँ से हम इसको ऐसे मोड़ते जाएँगे और इसकी किनारी पर सिलाई लगाएँगे। फिर एक सिलाई हम इधर लगाएँगे और दो सिलाई करने के बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा होगा उसको हम कट कर देंगे। अब हम इसकी कमर कट करेंगे तो इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और एक बार ऐसे फोल्ड करेंगे। और फोल्ड करने के बाद यहाँ पर कमर का निशान लगाएँगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये आधे इंच का निशान लगाया है, आधा इंच इधर से और आधा इंच इधर से। और उसके बाद हम इसकी कटिंग कर देंगे यहाँ से ऐसे गोलाई में। और इसको काटने के बाद एक साइड यहाँ पर ऐसे मार्क कर लेंगे। और अब इसको हम यहाँ से खोलेंगे। खोलने के बाद यहाँ से यहाँ तक पूरी गोलाई पर सिलाई कर लेंगे और फिर बीच में से इस निशान पर से इसको हम कट कर देंगे। और इसको करने के बाद फिर हमें देखिए इसके ऊपर लगाने के लिए पेटल्स बनानी है। तो पेटल्स बनाने के लिए मैंने ये कॉटन का अस्तर का ही कपड़ा कट किया है इसमें से। और इसकी देखिए लंबाई चौड़ाई है यहाँ पर साढ़े तीन बाई साढ़े तीन का मैंने ये कपड़ा कट किया है। अब इसको हम देखिए यहाँ से ऐसे ट्रायंगल में फोल्ड कर देंगे। और फोल्ड करने के बाद हम यहाँ से देखिए पहले इसकी ये जो कॉर्नर है हल्की सी इसकी हम ऐसे गोलाई करेंगे इस तरह से। और गोलाई करने के बाद निडल लेंगे और निडल को पहले हम यहाँ से इस कॉर्नर पर देखिए इस तरह से ऐसे डाल देंगे और डालने के बाद इसको एक बार फिर से यहाँ से ऐसे पक्का कर देंगे। अब अब हम यहाँ से टाँके लगाते जाएँगे। थोड़ा सा देखिए ऐसे लंबे लंबे टाँके हमें लेने हैं और यहाँ से दूसरी साइड तक जाएँगे।
इस तरह से। और यहाँ पर लास्ट में ऐसे ऐसे निडल को निकाल लेंगे। और निकालने के बाद अब देखिए ये इस तरह से पैटल है, ये बहुत ज़्यादा चौड़ी है तो हमें यहाँ से थोड़ा सा इसको इकट्ठा करना है इस तरह से। देखिए इतनी चौड़ाई मुझे रखनी है, आइडिया से रखेंगे हम इसको। और फिर यहाँ पर ये जो कॉर्नर है यहाँ पर निडल ऐसे निकाल कर दो बार नोट लगा देंगे। तो इस तरह से देखिए ये हमारी पेटल्स बन गई हैं। अब हम इनको यहाँ पर लगाएंगे ड्रेस के ऊपर। तो देखिए हम क्या करेंगे, पहले हम इसको यहाँ से ये स्टिच कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए सारी पेटल्स को हमने ऐसे बना करके रेडी कर लिया है। अब जो ये ओपन साइड है यहाँ पर, इसको हम पहले टिश्यू टेप से लॉक करेंगे। इन दोनों साइडों को ऐसे आधा रिबन नीचे रख के आधा ऊपर इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। फिर उसके बाद हम इन पेटल्स को अटैच करेंगे इसके ऊपर। अब हमें इन पेटल्स को इसके ऊपर लगाना है। तो देखिए हम यहाँ से इनको ऐसे रखना शुरू करेंगे। आधी हम बाहर की साइड निकालेंगे और आधा ये इस तरह से अंदर की साइड। आप चाहें तो इसको ग्लूगन से पेस्ट कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पर ऐसे सिलाई भी लगा सकते हैं। और थोड़ा सा देखिए दूसरी वाली हम एक के ऊपर थोड़ा सा ऐसे ऊपर रख के करेंगे और फिर इसको भी यहाँ से पेस्ट करेंगे और फिर ऐसे तीसरी रखेंगे। इस तरह से सारी पेटल्स को हम इसके ऊपर स्टिच या पेस्ट जो भी आपको करना है आप कर सकते हैं। देखिए हमने यहाँ पर इसको इस तरह से स्टिच कर लिया है और इसको करने के बाद अब हमें यहाँ पर एक रो और लगानी है। तो ऐसे ही हमने पेटल्स बना के रखी हुई है। इनको हम यहाँ पर देखिए थोड़ा सा ऊपर रखेंगे जिससे कि ये सिलाई ना चमके। तो यहाँ पर देखिए इस पेटल को ऐसे रखेंगे और इसको स्टिच कर लेंगे। फिर यहाँ से दूसरी रखेंगे ऐसे थोड़ा सा इस सिलाई के ऊपर करते हुए और यहाँ से इसको स्टिच कर लेंगे। इस तरह से पूरी लाइन लगाएंगे। फिर उसके बाद हम यहाँ पर एक रो और लगाएंगे। इसी तरह से पेटल्स बनाएंगे और वो हमें थोड़ी छोटी पेटल बनानी है। देखिए यहाँ पर इस तरह से ये जैसे मैंने साढ़े तीन इंच लंबाई चौड़ाई ली थी, इसको मैंने आधा इंच कम लिया है और इसको फिर हम यहाँ पर ऐसे लगाते हुए जाएंगे। तो इस तरह से ये तीन रो लग जाएंगी। देखिए तीनों रो बना करके हमने इसको रेडी कर लिया है। अब हम इसमें नेफा लगाएंगे। तो नेफा लगाने के लिए यहाँ पर मैंने रेबुआ पट्टी कट की है। ये पट्टी सीधी नहीं है, इस पट्टी को हमने तिरछा कट किया है। जैसे देखिए ये एक पट्टी है, इसको हम ऐसे तिरछा करेंगे और तिरछा करके यहाँ से कट कर देंगे, तो इसको रेबुआ पट्टी बोलते हैं। अब हम इसको यहाँ से लगाना शुरू करेंगे। तो देखिए पीछे हम इसको यहाँ पर पहले यहाँ से हल्का सा मोड़ेंगे और फिर इसको पूरी कमर पर यहाँ तक सिल लेंगे और फिर सीधी साइड पलट करके इसको हम यहाँ पर नेफा बनाएंगे। अब हम इसको सीधी साइड लेकर जाएंगे इस तरह से और सीधी साइड ले जा करके इसके अंदर हमें डोरी लगानी है। तो यहाँ पर देखिए हम इसको पहले ऐसे फोल्ड करेंगे, एक बार ऐसे फोल्ड कर लेंगे और फिर एक बार और फोल्ड करेंगे और इसके अंदर हम डोरी लगा देंगे। यहाँ पर देखिए इस तरह से डोरी रख देंगे और डोरी रखने के बाद इस नेफे को हम यहाँ पर ऐसे देखिए ऐसे करके पूरा इसको सिल लेंगे।
अब हम इस ड्रेस को डेकोरेट करेंगे। यहाँ पर देखिए हमारी डोरी भी आसानी से खींच रही है ये। और डेकोरेट करने से पहले हम चोली बना लेते हैं। चोली बनाने के लिए ये पट्टी कट की है और इसकी लंबाई देखिए यहाँ पर है दस इंच और इसकी चौड़ाई है पौने दो इंच। इसको हम ऐसे देखिए डबल मोड़ेंगे और यहाँ पर सिलाई करेंगे। और जहाँ पर हम सिलाई करेंगे, सिलाई करने के बाद इसको हम टिश्यू टेप से लॉक कर लेंगे। और लॉक करने के बाद इसको बीच में से हाफ़ कट कर देंगे और कट करने के बाद यहाँ से वी शेप में एक सिलाई लगा देंगे तो ये चोली बन जाएगी और नीचे हम टिश्यू टेप से लॉक कर लेंगे। इस तरह से देखिए हमने चोली को भी रेडी कर लिया है और चोली को तैयार करने के बाद अब हम इस ड्रेस को डेकोरेट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हम स्टोन चेन लेंगे इस तरह से और स्टोन चेन को लेकर के ये देखिए इस तरह से स्टोन चेन है और कुछ हमारे पास ये छोटे छोटे स्टोन है, इनको हम यहाँ पर पेस्ट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए पहले एक पेटल पर हम ऐसे फेवी ग्लू लगाएँगे। स्टोन चेन लगाने के बाद देखिए फ्रेंड्स हमने बीच में यहाँ पर एक एक कुंदन यानी कि एक एक स्टोन पेस्ट किया है। इससे इसकी लुक और भी हैवी हो गई है। तो फ्रेंड्स देखिए अस्तर के कपड़े से आज हमने कितनी हैवी ड्रेस बनाई है। आपको कैसी लगी? अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। तब तक के लिए राधे राधे।